हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज के इस वीडियो में NAND गेट से NOT गेट, OR गेट और AND गेट कैसे प्राप्त करना है ये आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखना, आपको तीन गेट यहाँ पर सीखने को मिलेगा, NAND गेट से NOT गेट, OR गेट और AND गेट। और इसके पहले गेट के जो भी वीडियो हैं उन्हें आप ज़रूर देख लेना। और ये अंतिम वीडियो है, गेट से संबंधित अंतिम वीडियो है class twelfth physics NCERT chapter 14 का। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले नैंड से बनाएंगे क्या, NOT, इसके बाद नैंड से आर, फिर एंड, तीन गेट पढ़ेंगे यहाँ पे। तो नैंड कैसे बनता है पहले ये जानना जरूरी है। तो एन फॉर NOT और एंड, मतलब एंड और NOT को जोड़ दिया था, जोड़ दिया जाए स्टूडेंट तो क्या बन जाता है, नैंड। नैंड पहले बनाएंगे, नैंड, नैंड का मतलब है NOT और एंड। अच्छा चलिए, आपके पास एंड होना चाहिए और NOT होना चाहिए। तो यदि मैं यहाँ पे दो निवेशित सिग्नल बना दूं, ये दो निवेशित सिग्नल है, ठीक है। इसके बाद इसमें इस प्रकार का यदि आकृति है तो वो कहलाता है स्टूडेंट क्या, वो कहलाता है आपका एंड। इसमें यदि NOT जोड़ दो, ये NOT का संकेत है, ये NOT जुड़ गया तो ये बन गया है आपका क्या, नैंड। ये आपका क्या बन गया, नैंड। ये नैंड दिख रहा है आपको, क्या दिख रहा है, नैंड। यानी ये आपका था एंड और ये जुड़ गया NOT, तो बन गया क्या, नैंड। अच्छा, NAND गेट के दो निवेशित सिग्नल यहां पर हैं, एक ए और एक बी। यदि इन दोनों को जोड़ दिया जाए, इन दोनों को जोड़ दिया जाए प्यारे भाइयों, तो ये बन जाता है NOT. देखिए, यदि NAND गेट के दोनों सिग्नलों को जोड़ दिया जाए, हमने पहले क्या बनाया, NOT और एंड को जोड़ा, ये NOT था, ये एंड था, दोनों को जोड़ा तो नैंड बना। अब इसके दोनों निवेशी सिग्नल को यदि जोड़ दें तो हमें जो प्राप्त होता है प्रतिरूप, यानी जो ये आपका बाई बराबर या तो ए का विलोम या कि बी का विलोम, दोनों सेम है, बराबर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपका मिल चुका है NAND गेट से NOT गेट। ये छोटा ही वीडियो रहेगा, बहुत सिंपल है यार। बस हाँ, NAND गेट आपको पता होना चाहिए कि NAND गेट जो बनता है वो NOT गेट और AND गेट से बनता है। अब NOT गेट और AND गेट की सारी वीडियो अपलोड है भाई, देख लो जाकर के Shiv Coaching Classes चैनल में। भाग थ्री में दो हज़ार बीस इक्कीस का आप देखेंगे प्लेलिस्ट बना हुआ है बेहतरीन ढंग से, वहां पर आप जाकर देख लो। तो NAND गेट से NOT गेट कैसे बनाएंगे, तो एन फार होता है NOT और एंड फार होता है यहाँ पे एंड, तो NOT और एंड जुड़ा तो नैंड बना, और नैंड के दो निवेशी सिग्नलों को यदि जोड़ दिया स्टूडेंट तो ये पूरा का पूरा परिपथ जो है NOT गेट के रूप में बन चुका, जो ए और बी दोनों बराबर होंगे क्योंकि दोनों जुड़ चुके हैं, इसलिए वाई बराबर ए मॉड या बी मॉड दोनों सेम होंगे। ओके, तो पहला गेट हो गया कंप्लीट।
तो दूसरा आपका है NAND गेट से OR गेट। OR गेट में दो निवेशी और एक निर्गत सिग्नल होता है। कुछ चीजें तो आपको पढ़ना पड़ेगा यार, यदि आप OR गेट नहीं पढ़े होंगे तो समझिए, OR गेट में दो निवेशी और एक निर्गत होता है और हमें नैंड से ही बनाना है, हमें नैंड से ही बनाना है। नैंड, अच्छा नैंड हम बनाते हैं, पहले ध्यान दीजिएगा, लिखा हुआ है उसे बाद में देखेंगे, पहले नैंड बनाते हैं। जैसे नैंड कैसे होता है, नैंड में आपका दो निवेशी होता है, ये निवेशी हो गया है ना, इसमें ये एंड जुड़ा है और NOT, तो ये बना आपका क्या, नैंड। इसी प्रकार, इसी प्रकार स्टूडेंट यहां पे आप देख लीजिए, ये आपका है दो निवेशी और यहां पे ये जुड़ गया, ये है आपका क्या, ये भी और ये दोनों क्या हैं, ये कौन से गेट हैं, थोड़ा समझने की कोशिश करें, ये दोनों कौन से गेट हैं। तो ये पहले था एंड और ये NOT, तो बन गया नैंड, ये भी नैंड है, ये भी नैंड। अब इन दोनों नैंड किस प्रकार से इन निवेशी सिग्नलों को जोड़ दे तो ये बन जाता है NOT, ये भी NOT बन चुका है और ये भी NOT, दोनों के दोनों NOT है, दोनों के दोनों NOT है। कैसे NOT बन गए भैया, हमने NAND गेट के दोनों निवेशी सिग्नलों को जोड़ दिया तो NOT बन गया। अब इसको ही, इसको ही आगे हमने एक और, एक और NAND गेट से जोड़ दिया, एक और NAND गेट से जोड़ दिया, तो ये आपका बन चुका है कौन सा सिग्नल, तो ये बन चुका है प्यारे भाई आर, OR गेट बन चुका। यहां पर हमने ए लिया, यहां पर हमने बी लिया, तो इन दोनों का काम है, ये आपका क्या था एंड, तो ए डॉट बी रहता है, लेकिन ये NOT है पूरा का पूरा, तो यहां पे जो सिग्नल का हमें, अ, निवेश निर्गत मिलेगा इसके माध्यम से, तो ए माड यहाँ पे बी माड यानी अपोजिट मिलता है, NOT का काम ही है उल्टा कर देना। फिर प्यारे भाइयों यहां पे जो है आपका, यहां पर एंड है तो दोनों का मल्टीप्लीकेशन यहां पे मिलेगा। फिर ये NOT है जो उल्टा करता है, मतलब A dot B dot mod का पूरा मॉड, यानी जो आपका यहां पे निर्गत वास्तविकता में मिलने वाला है वो कौन सा मिलने वाला है, ए प्लस बी, क्योंकि इसका फार्मूला ही होता है, इसका फार्मूला ही होता है स्टूडेंट इस प्रकार से। तो यहां पर कैसे कैसे बनाया थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि NAND गेट से OR गेट, तो NAND गेट से हमने NOT गेट बनाना सीखा था। अब दो NOT गेट ले लिया, NAND गेट से प्राप्त दो NOT गेटों को NAND गेट के निवेशित सिग्नल के रूप में यदि जोड़ दिया जाता है तो हमें प्राप्त होने वाला जो गेट होता है वो OR गेट की भांति है ना होता है। ठीक है स्टूडेंट, समझ गए स्टूडेंट। यहां पे मैंने क्या कहा, NAND गेट से प्राप्त दो NOT गेटों को NAND गेट के निर्गत सिग-, निवेशित सिग्नल के रूप में यदि जोड़ दिया जाए, नहीं समझे, ये आपका NAND गेट से बना NOT गेट है, इनके निर्गत सिग्नलों को NAND गेट के निवेशित सिग्नल में जोड़ दिया जाए तो प्राप्त होने वाला जो सिग्नल होता है OR गेट के तुल्य होता है।
थोड़ा सा देखिए वीडियो बनाते ही समय डायग्राम बनाया, थोड़ा सा इधर उधर हो गया है, लेकिन आप सीधे तरीके से बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। स्केल की सहायता से बनाएंगे तो थोड़ा सा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया NAND गेट से आर गेट। तो नैंड, नैंड में क्या क्या होता है, NOT और एंड, NOT और एंड से बना नैंड। अब नैंड से हमने बनाया NOT और दो NOT को ले लिया और एक नैंड को ले लिया, तो NOT गेट के दो निवेशित सिग्नल को NAND गेट के, सॉरी NOT गेट के दो निर्गत सिग्नल को निवेशित सिग्नल के हमने, अ, NAND गेट के निवेशित सिग्नल के रूप में जोड़ दिया, तो हमें मिल गया क्या, आर गेट। ओके, तो ये NOT थे, दोनों के निर्गत सिग्नल को नैंड के निवेशित सिग्नल के रूप में तुल्य यानी जोड़ दिया स्टूडेंट, तो हमें मिला कौन सा गेट, तो आर गेट मिल चुका है। क्लियर, तो आर गेट हो गया। एक और आपको पढ़ना है, वो है आपका AND गेट। तो चलिए देख लेते हैं NAND गेट से AND गेट, शॉर्ट तरीका यहाँ पे बहुत ही छोटा ये है। तो देखिए NAND गेट से आपके पास NOT गेट है, आपने भी बनाया कि NAND गेट से हम NOT गेट कैसे बनाते हैं, दो निवेशी सिग्नल को जोड़ दें तो NOT बन जाता है। अब हमने नैंड को NOT से जोड़ दिया तो हमें मिल गया एंड। सिंपल है, कुछ भी नहीं है इसमें। यदि आपके पास नैंड से बना NOT है, है ना, उसमें हम नैंड को जोड़ दें, या कि जैसे आपके पास नैंड, अच्छा नैंड कैसे बनता भैया, नैंड कैसे बनता है, तो यहाँ पे दो निवेशी हैं, ये दो निवेशी हैं, इसके साथ पहले तो ये बन गया एंड, एंड के साथ जुड़ गया NOT, तो ये बनता है नैंड। इस नैंड को, इस नैंड को थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा, इस नैंड को हम, ये था पहले एंड, ये NOT, तो ये यदि जोड़ दिए तो फिर NOT बन गया। पहले ये था एंड, ये NOT, तो दोनों को जोड़े तो नैंड, और जब इन दोनों को जोड़ दिए तो NOT बन गया, नैंड से NOT. तो यहां पर नैंड था, इसके निवेशित सिग्नल को नैंड से बने NOT के निर्ग, सॉरी ये था आपका क्या स्टूडेंट, नैंड था, नैंड के निर्गत सिग्नल को, ये क्या था, पहले एंड और NOT से बना नैंड, एंड और NOT से बना नैंड, फिर से समझिए, एंड और NOT से बना नैंड, नैंड के निर्गत सिग्नल को नैंड से बने NOT के निवेशित सिग्नल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, तो जो हमें सिग्नल प्राप्त होता है वो NAND गेट के रूप में प्राप्त होता, यानी NAND गेट की भांति प्राप्त होता है। यदि ये ए है और ये बी है तो जो हमें लास्ट में बाई मिलेगा लास्ट में, तो ए डॉट बी के रूप में प्राप्त होगा। यहाँ पर ए डॉट बी का अब यहाँ पर ये कर सकते हैं। तो फिर यहां पर क्या सीखा आपने, NAND गेट के निर्गत सिग्नल को NAND गेट के प्राप्त NOT गेट के निवेशित सिग्नल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, तब जो हमें गेट प्राप्त होता है AND गेट प्राप्त होता है या AND गेट के समान निर्गत सिग्नल प्राप्त होता है। तो तीनों गेटों का संयोजन आपने पढ़ लिया। पहला था आपका नैंड से NOT, फिर दूसरा NAND से आर और ये तीसरा हो गया NAND से एंड। इस प्रकार से गेटों का संयोजन, गेटों का जितना भी आपका प्रकार था, लॉजिक गेट सब कुछ मैंने करा दिया। और लगभग स्टूडेंट गेट से संबंधित जो भी है, आशा और उम्मीद है कि आप सब कुछ समझ गए होंगे। क्रम से यदि वीडियो देखे होंगे तो ऑलरेडी आपसे पूरा कंप्लीट बनेगा। तो आशा और उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।